असलाम वालेकुम इस्टूरेंट्स इस्टूरेंट्स आदे हम गुरुप बाय और हैविंग क्लॉस को यूज करना सीखेंगे इस्टूरियल रहा इस्टूरेंट्स जैसे कि मैंने आपको बताया था हमने एग्रिगेट फंक्शन्स लास्ट टाइम यूज के थे इस्टूरेंट्स गुरुप बाय और हैविंग क्लॉस हमारे पास एग्रिगेट फंक्शन्स के साथ हम अपने गुरुप बाय और हैविंग क्लॉस को यूज करते हैं अगर आपको multiple rows को group बनाना है तो आप फिर group by clause यूज़ करेंगे बिलकुल इसी तरह जैसे मैंने यहाँ पर एक table create किया और यहाँ पर एक क्यूरी लिखिए select department some of scores from game score group by department आपके पास जो भी column name वे वो आप यहाँ पर mention करने है इस students अब having clause की बात करें तो having clause में हमारे पास group by के साथ क्यूज होता है अगर आपको multiple rows select करने है with condition तो आप having clause लगाने है like मैंने यहाँ पर लिखा select department some of score from game score group by department आप यहाँ पर mention करेंगे कि आपको कौन सी condition यहाँ पर लगानी है for example मैं आपसे बात के लूँ यहाँ लास टाम students अभी मैंने एक table create के select historic from game score जो कि आपको यहाँ पर mention है अब मैं आपको group by clause लगा के दिखाती हूँ आप लिखें यहाँ पर select department उस column का नाम लिखें जो कि आपको यहाँ पर देखना है for example मैंने लिखा department उसके बाद आप students aggregate function का नाम लिखें जो आपको यहाँ पर mention करना है उसके बाद जिस aggregate function के साथ column यूज करना है वो लिखें from आपके पास किस department से है किस table से है वो mention करें for example मैंने यहाँ पर लिखा game score अब आप students group by clause लगाएंगे group by clause में आप department के तुरू easily department wise sum देख सकेंगे यह students मेरे पास group by का अंसर आ गया जिसमें आपके पास यह mention है कि HR department को आप total HR department के जो आपके पास score है वो है 4000 IT department के है 4500 marketing के है 3500 बिलकुल इसी तना है students अगर मैं बात कर लूँ अगर मैं बात करने students having clause की तो आप having clause में condition लगाते हैं for example आपने लिखा select department sum of score आ रहा है आपके पास from किस table से आ रहा है उसका नाम mention किया group by department आप इसी के आगे यहाँ पर condition लगा देंगे कि आपके पास like 4 department आने चाहिए जिसमें आपके पास जिसका score आपके पास greater than something like मैं यहाँ पर लगा लेती हूं greater than 4000 अब आपके पास students सिर्फ वो departments आएंगे चिनके score का sum आपके पास greater than 4000 होगा like that आपके पास IT department का sum 4000 से greater than so आपके पास यहाँ पे output में IT department आ गया इस students आज हमने group by or having clause को use करना सीगा hopefully which is beneficial for you if you like our tutorial must be like and subscribe our channel Allah Hafiz